चुनाव संपन्न हुए, उसके परिणाम भी आये, कल सरकार भी बन गई, यह सब हो गया, लेकिन उसकी चर्चा अभी तक चलती है, जो हुआ वो क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ, यह अपने देश के प्रजात आंत्रिक तंत्र में प्रती पाच वर्षों होने वाली घटना है, होती है, उसके अपने नियम है, डायनेमिक से उसके अनुसार होता है, अपने देश के संचालन के लिए कुछ निर्दारन करने वाला वो प्रसंग है, महतोपुर्ण है, लेकिन हम चर्विच्चरवन करते रहें, इतना महतोपुर्ण क्यों है, समाज ने अपना मत दे दिया, उसके अनुसार सब होगा, क्यों कैसे इसमें संग के हम लोग नहीं पढ़ते हैं, हम अपना करतव यह करते रहते हैं, लोग का मत परिशकार का, प्रती वर्षे करते हैं, प्रती चुनाओं में करते हैं, इस बार भी किया है, बाकी क्यों हुआ क्या हुआ इस चर्चा में पढ़ते नहीं, क्योंकि आज ही, कल ही, अधर्णिय सत्यप्रकाश महाराजी ने हमको एक वच्चन बताया, कबिर जी का, सार रूप में हम लोग उस प्रकार से विचार करते हुए, इन सब बातों को देखते हैं, निर्बन्धा बंधा रहे, बंधा निर्बन्धा होई, कर्म करे, करता नहीं, दास कहा ये, सोई, जो सेवा करता है, जो वास्तविक सेवक है, जिसको वास्तविक सेवक कहा जा सकता है, उसको कोई मर्यादा रहती हूँ, वो मर्यादा से चलता है. काम करते सब लोग है, लेकिन कार्य करते समय मर्यादा का पालन करते हूँ, उसको करना हूँ, जैसा तथागत ने कहा है, कुसलस्य उपसंपदा, अपनी आजीविका, पेड भरने का काम सब को लगाई है, करना ही चाहिए, अपने शरीर को भुका नहीं रखना है, परन्तु करत समय कुसलस्य उपसंपदा है, कुशल पूर्वक, यानि उपजीविका के कार्य में उत्कृष्टता जैसे उस शब्द से निर्दिछोत होती है, वैसे ही वो कार्य करते समय, दूसरों को धक्का नहीं लगना चाहिए, ये मर्यादा भी उसमें नहीं है, तो ऐसी मर्यादा र मर्यादा ही अपना धर्म है, वो मर्यादा ही अपनी संस्कृति है, जो माराजी ने अभी बहुत मार्मिक कथाओं से थोड़े में बताई, पूरी बताई, उस मर्यादा का पालन करके जो चलता है, वो कर्म करता है, लेकिन कर्मों में लिपत नहीं होता, उसमें अहंकार नही कारी देता है ये उकतिकल जब उनोह ने सुनाई तो मेरे मन में आया कि अपना विचार क्या है संग कैसे चलता है क्यों उसको बताने का दूसरा कौन로 सा उप्पाए सुर्अल उपाए में यही है चार पंग्तियों में संग की उर्ती धान में आती है क्योंकि इन बातों में इलजे रहेंगे तो काम रहें जाएंगे और चुनव परचार की या चुनव में जो होता है उसकी बात ऐसे है वास्तव में तो प्रजात अंत्र की अनिवार या आवच्छत प्रकृया है और उसमें दो पक्ष है इसलिए सपरदा रहती है स्पर्दा रहीती है तो दूसरे को पीछे करने का स्वयम को आगे बढ़ाने का काम होता ही है होना ही चाहिए परंद उसमें भी एक मर्याद आए असत्य का उप्योग नहीं करना चुने क्यों जा रहे लोग सौसत में जाएंगे बैठ कर उपने देश को चलाएंगे सहमती बना कर चलाएंगे हमारे यहां तो परंपरा सहमती बना कर चलने की है इस सहचित्त पर विनोबा भावे जी की टिपणी है वो कहते हैं कि रुगवेत कारों को मानवी मन का कितना ज्ञान था ये समझ में आता है सब जगह उन्होंने समझ कहा है समानों मंत्रह, समिति समानी, समानम मना लेकिन चित्त के बारे में समझ नहीं कहा क्योंकि प्रत्यक व्यक्ति का चित्त मानस अलग-अलग होता ही है और इसलिए सौ प्रतिशत मतों का मिलान होना संभव नहीं है लेकिन जब समाज में लोग अपना चित्त अलग-अलग होने के बाद भी और वासतों में संभव इसमें दो पक्ष क्यों होए कि दोनों पहलू उजागरो किसी भी शिक्के के दो पहलू रहते एक पक्ष एक पहलू का विचार करता है तो दूसरे पक्ष ने दूसरा पहलू उजागर करना है ताकि जो होना है वो पूर्ण अताहा ठीक हो सहमती बने इसलिए संसत बनती है लेकिन ऐसी सहमती बनना स्पर्धा करके आए लोगों में थोड़ा कठिन भी रहता है और इसलिए हम बहुमती का आसरा लेते है उसके लिए इस पर्धा कलती है इस परदा है कोई आपस का युद्ध तो है नहीं जिस प्रकार ये बाते हुई जिस प्रकार एक दूसरे को लताड़ना हुआ जिस प्रकार प्रचार के दोरान हमारे करने से समाद में मनमुटाव बढ़ेगा दो गट बटेंगे आपस में शंका संसे उत्पन होगा इसका भी ख्याल नहीं रखा गया और विनाकारण संगे जैसे संगटनों को भी उसमें खीचा गया टेकनोलोजी का सहरा करके असत्य बाते पर उसी गई नितांता असत्य क्या शास्त्र का विध्यान का विध्या का ये उप्योग है सज्जन विध्या का ये उप्योग नहीं करते विध्या विवाद आया ये खलस्य ऐसका आए विध्या विवाद आया धनम्मद आया शत्तिफ परेशाम परपीडन आया भुद्धिया का उपयोक प्रभोधन करने के होता है करने के लिए होता है लेकिन आधुनिक विद्या टेकनोलोजी का उपयोक असत्य परोस्ति के लिए किया गया ऐसे से देश कैसे चलेगा भाई आखिर सबको देशे ही चला मैं दो पक्षा है विरोधी पक्षा कहते है मैं प्रतिपक्षा कहता हूँ वो विरोधी नहीं है उसको विरोधी मादना भी नहीं चाहिए वो प्रतिपक्ष है, वो एक पहलू उजागर कर रहा है, उसका भी विचार होना चाहिए ऐसा जब चलना है, तो चुनाव लड़ने में भी एक मरियादा होती है उस मरियादा का पालन नहीं हुआ क्योंकि उसका पालन होना इसलिए आवश्चक है कि हमारे देश के सामने चुनोतिया समापत नहीं हुई अब सरकार बन गई, वही सरकार फिर से आ गई, इंडिये अब ये ठीक है, पिछले दस वर्षों में बहुत कोज़ अच्छा हुआ है आर्थिक हमारी स्थिति, आदुनिक दुनिया जिन मानकों को मानती है जिसके आदार पर आर्थिक स्थिति का मापन करती है, उनको लगाए तो हमारी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो रही सामरिक स्थिति हमारी दिश्चित रूप से पहले से अधिक अच्छी है दुनिया भर में हमारी जैश की प्रतिष्ठा बढ़ी है कला च्छेत्र में, कृडा च्छेत्र में, ज्यान विद्यान के च्छेत्र में, संस्कृति के च्छेत्र में हम सब लोग विश्व के सामने आगे बढ़ रहे हैं हमको धिरे धिरे मानना विश्व के प्रगत देशों ने भी शुरू किया है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम चुनोतियों से मुक्त हुए अभी उन बातों से मुक्त होकर जो चुनाव के आवेश में अतिरेक हो गया उससे मुक्त होकर हमको आने वाली बातों का विचार करना है समस्याओं से रहात लेनी है अभी हम बैठे है गरमी लग रही अभी तो ठंडा हो गया लेकिन कुछ दिन पहले कितनी गरमी थी इस वर्ष हर वर्ष से बहुत अधिक गरमी हुई और सर्वत्र हुई हिल स्टेशन्स में भी हुई बंगलूरू जैसे महानगर में जलका संकट आ गया हिमालयों के पिगलने के बारे में तरह तरी की बाते छप रही है यह परियावरन का सारी दुनिया पर संकट है भारत जो संसकारों से ही परियावरन का मित्र बनकर चलता है कृतजनेता पुर्वक नदियों को, रुक्सों को, पहाडों को, पशुओं को, पक्षियों को पूझता है, उनके साथ अपना संबन्न मानता है, वहाँ भी ये संकट खड़ा हुआ है, चोंकि विकासपत की दुरुष्टी अधुरी है, उसको बदलना होगा, सबको बदलना हो लेकिन जिसके पास ये दुरुष्टी पहले से है, वो भारत अपने आपको कैसे बदलता है, ये देखकर दुनिया उसका अनुकरन करने वाली है, तो हमको अपना स्व के आधार पर एक विकासपत ठीक से बनाना है अभी, उस स्व का विचार करके भी बहुत सी बाते हो रही है, लेकिन हमको मूल से विचार करके दुरुष्टिकत सारी बाते बदल के करना पड़ेगा, ज्ञान अविज्ञान का जो आधुनिक सारा प्रवास और प्रयास है, उसको भी धान में रखकर, हमारे परंपरा का ज्यान, जो काल सुसंगत है, उसको साथ लेकर दुरुष्ट है, उसका दोहन करना है, उसका पोशन होना चाहिए, इस पर ध्यान देना है, उस धंग से विकास की रीती, उस धंग से अपने विकास के प्रतिमान हमको बनाने पड़ेंगे, उसके लिए देश में शांती चाहिए, जगह जगह और समाज में कलह ये नहीं चलता, अब एक सा से मनिपूर शांटी की राहा देख रहा है उसके पहले दस साल शांतर रहा है पुराना गन कल्चर समाप तो हो गया ऐसा लगा और अचानक जो कलह वहाँ पर उपज गया या उपज आया गया उसकी आग में अभी तक जल रहा है तरही तरही कर रहा है कौन उस पर जान देगा है समाज में कितनी बाते आ रही है भले घर की महिला है शराब पीकर कार चलाती है और नीचे लोगों को रोंद दीती है कहां कहां हमारी संस्कार कहा है हमारी संस्कृति कहां है जो संस्कृति अभी तक दुर्जेयस ही बनी है अभी भी उसको कोई नहीं जीत सकता लेकिन उस संस्कृति के वाहख हम लोग उसकी परवा रखेंगे तभी इसलिए समाज में पीड़ी दर पीड़ी चलने वाले संपूर्ण सुरुष्टि की धारणा करने वाले धर्म के संस्कार जो संस्कृति हमको सिखाती है उस संस्कृति के पनपने का आगे की पीड़ी तक पहुचने का प्रश्ण खड़ा हो गया है जिनोंने उसको त्याग दिया उनकी स्थिति दुनिया में अच्छी नहीं है भले ही भौतिक वैभा होगा परिवार तूट रहे है मन में अशान्ती है छोटे बच्चे बंदूक लेकर अपने विद्याले के सापाटियों को गोलियों से भून डालते ऐसी परिस्थितिया आ कि जा हमको अपना परिवार पहरा नहीं है क्या अपने हमारे सगे संबन्दी हमारे कुछ नहीं लगते हैं कि अब कि